ट्रांस्पोर्टर ड्राइवर एकता सरकार हमारी मांगे पूरी करें पूरी करें खिल भारते ट्रांस्पोर्ट एस्सेशन से आज जंतर मंतर पे धरना देके सरकार से मांग कर रहे हैं कि जो आभी पिछले महिने 5% जो टोल टेक्स बढ़ाया है उसको तुर्ण परभाव से वापिस लें और इस टोल को एक मुस्क ले लें तो कि जितना ट्रांस्पोर्टर दस-15 साल की गाड़ियों की उमर कर रखी है तो दस-15 साल की कैल्कुलरेशन करके वन टाइम ले लें और रोड टेक्स बंद करते हैं क्योंकि सारे टेक्स आगर हमें ही देने हैं तो फिर हम कैसे होगा आज ट्रांस्पोर्टर की हालत इतनी खराब है क्योंकि 50 परसेंट गारियां बिना किस्तों के रोडों पे खड़ी हुई है गरों में खड़ी हुई है अगर ऐसे ही चलता रहा है तो बहुत बुरा हाल होगा हम चाहते हैं कि सरकार टोल टेक्स वह एक मुस्क ले ले और यह जो टोल बढ़ाया इसको वापिस ले और दूसरा जो टोलों पे और बोडों पे जितना भी भरस्टाचार है उसको बंद करे है कि जो आज़गारी दिली से बंबे जाती है तो जितना तोल और ये ब्रस्टाचार का पैसा है उससे कम डीजल लगता है हम इतना बुला प्रेशान है कि जिसका कोई चिकारा नहीं है हम चाहते हैं कि ट्राइवर आयोग का घठन हो ताकि फैसिलेटीज मिलें सरकार 50 लाग सरकार को सुनना पड़ेगा क्योंकि आपको पता है कि ये वो ट्रांस्वर्ट समाज है जिसने दो दिन पर सरकार को भुटने विला दिया था अगर सरकार ने जल्दी हमारी मांगे नहीं मानी तो इनको इसका खामियागा भुगतना बढ़ेगा क्योंकि ट्रांस्पोर्ट जो है पूरे देश को चला रहा है लेकिन आप इस पे हर रोज हर मैंने कोई नया कानून इस पर देते हैं तब पहले ही अथी तक जीएस दे देते हैं उसके बाद भी आप रजिस्ट्रेशन होने जाता है तो वहां स्टेट का टैक्स लेते हो अगर पीली गारी ने टैक्सी देना तो वह तो पूरे देश को समय से हर चीज पहुंचानी है तो अगर बॉडरों पर एक्स के लिए है जब रस्ती उगाई के लिए गंटो गंटो गाड़ी को रोके रहेंगे तो समान कराब होगा जंता का नुक्सान होगा तो इससे अच्छा है कि हमारे पहले ध्यान देदे ना हमारा नुक्सान हो ना उन े अर्छान सभी कि उांज पोगाऊ फिरिय धुक्ता ना है तो घं य। है जली ंने हो इका उड़सी